A very good morning all. I am Swetank and this is Unacademy's YouTube platform Unacademy UPSC. और हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, मॉर्निंग सेशन इंटरनेशनल रिलेशन का डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें आज का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूएस ने सैंक्शंस लगा दिए हैं वैक्सीन के जो रॉ मटेरियल हैं उन पे। देखिए, ये इशू कहीं तीन चार दिनों से काफ़ी ज़्यादा चल रहा है, लेकिन सब लोग कंफ्यूज इसलिए कौन से वैक्सीन में कौन सा रॉ मटेरियल चाहिए जो इंडिया को नहीं मिल रहा है, एक्चुअली पूरा इशू है क्या, ठीक है। So we will go in detail and will look into it कि यू ऐसी कौन सा रॉ मटेरियल है जो वैक्स जो यूनाइटेड स्टेट्स जो इन अ वे अभी इंडिया का इतना अच्छा दोस्त है but still is not able to provide it the raw material to India, और फिर या कोई और डिफिकल्टी है, what is the actual reason. So will go into detail, so make sure कि आप इस पूरे वीडियो को देखें। चलिए लेट्स स्टार्ट द सेशन। और न्यूज़ क्या आई, न्यूज़ आई आज ये कि <clears throat> यूनाइटेड स्टेट्स ने फाइनली ये बोला है कि वी अंडरस्टैंड इंडिया की फार्मास्यूटिकल नीड्स को। इंडिया में जो सिचुएशन है वो बहुत ड्रास्टिक है, covid की सिचुएशन, और इसलिए United States understand what's India situation is and we will look into it, और जितने जल्दी स्मूथली चीज़ों को आगे लेके जाएँगे। लेकिन अभी भी कोई क्लियर स्टेटमेंट नहीं दिया है। तो हम आज हम क्लास में डिस्कस करेंगे, इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि क्या प्रॉब्लम है, क्यों रॉ मटेरियल्स नहीं अलाउ किए जा रहे हैं, ठीक है, और इंडिया की ओर से कहीं कोई दिक्कत हो गई कि हमने कहीं सही टाइम पे वैक्सीन्स के लिए नहीं मांगे रॉ मटेरियल, या कोई और चैनल है जिसके थ्रू हमें रॉ मटेरियल एक्चुअली ट्राई करना चाहिए लेने के लिए। What are actually the difficulties in making vaccines right now, we will look into it. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले let me remind you again, अगर आप UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो Unacademy के थ्रू करें, Unacademy के प्लेटफॉर्म का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें अपनी प्रिपरेशन के लिए। प्लस और आइकॉनिक दोनों में से जो सब्सक्रिप्शनशिप आपको ज़्यादा बेटर लगे वो आप ले सकते हैं। याद रखिए SPYT कोड यूज़ करेंगे आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। Subscription अट्ठाईस तारीख के पहले लेंगे, उससे आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट ये मिलेगा कि आपको दस हज़ार रुपये की बुक्स अलग से Unacademy प्रोवाइड कराएगी और साथ ही साथ आपको तीन महीने का एक्सटेंडेड Subscription भी देगी, ठीक है। तो अट्ठाईस अप्रैल से पहले Subscription ले लें। फॉर दो स्टूडेंट्स जिन्हें कंफ्यूजन है इस बात को लेकर कि सर डेबिट कार्ड नहीं है, क्रेडिट कार्ड नहीं है, सर ईएमआई लेनी थी, ईएमआई के थ्रू Subscription लेना था लेकिन ले नहीं पा रहे हैं, उनके लिए भी Unacademy प्रॉब्लम सॉल्व कर चुकी है। इस वीडियो के नीचे एक लिंक होगा, उसमें गूगल फॉर्म होगा, उसको खोलिए, उसको अपनी डिटेल्स फिलअप करिए, उसमें लिख दीजिएगा। लास्ट ऑप्शन पॉइंट नंबर सिक्स पूछा जाएगा कि किसने आपको रिकमेंड किया है, उसमें मेरा नाम लिखिए Swetank Pandey, और फॉरवर्ड करिए। आपको Unacademy से एक कॉल आएगा, वो कॉल आपकी सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन होगा, बिकॉज आपको ईएमआई के थ्रू Subscription मिल जाएगा, इवन दो अगर आपके पास डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड नहीं होगा, ठीक है। बड़ा सिंपल सा तरीका है और आप आराम से अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर सकते हैं। तो मेक श्योर वो करें, एक बार Subscription ले लें, फिर वापस से ट्वेंटी फर्स्ट अप्रैल से जो बैचेस शुरू हो रही हैं, यानी आज सुबह से जो बैचेस शुरू होनी है, इनमें को ज्वाइन करेंगे, इन बैचेस को अटेंड करेंगे और साथ साथ जो फ्री टेस्ट चल रहे हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में देते रहेंगे। जो free test otherwise as well as Sunday को जो कॉम्बैट होता है सुबह ग्यारह बजे, उसमें भी पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। अब हम आ जाते हैं वापस से डिस्कस करते हैं कि क्या प्रॉब्लम हो गई, क्या हो क्या रहा है। <clears throat> अब देखिए, हुआ ये कि अभी दो तीन दिन पहले की बात है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो एक प्राइवेट कंपनी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कहने पे इस समय वैक्सीन्स बना रही है, ठीक है, और उसके जो सीईओ हैं अदार पूनावाला, अदार पूनावाला ने एक ट्वीट किया और उस ट्वीट में उन्होंने यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट को टैग किया, president of the United State POTUS को, respected POTUS, if we are to truly unite in beating this virus on behalf of the vaccine industry outside the United States, I humbly request you to lift the embargo of raw material exports out of United States so that vaccine production can be ramped up. Your administration has the details. Now इन्होंने डिटेल्स दी नहीं और इनका कहना यह है कि यूनाइटेड स्टेट्स ने वैक्सीन्स में यूज होने वाले कुछ रॉ मटेरियल्स को रोक रखा है। साथ ही साथ <clears throat> जब डिटेल पता करने की कोशिश की गई तो ये भी पता चला कि इंडियन एम्बेसडर जो हैं यूनाइटेड स्टेट्स में तरनजीत सिंह संधू, वो भी बार बार कन्वर्सेशन में है बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन से कि ये कुछ रॉ मटेरियल्स हैं जो यूनाइटेड स्टेट्स इंडिया को भेज नहीं रहा है, जिसके कारण उतनी स्पीड से चीज़ें नहीं हो पा रही हैं जितनी स्पीड से होनी चाहिए थी। ठीक है, सो मतलब एक चीज़ समझ लीजिए आप कि कुछ रॉ मटेरियल्स हैं जो वैक्सीनेशन प्रोसेस के लिए इंपॉर्टेंट हैं जो यूनाइटेड स्टेट्स प्रोवाइड नहीं कर रहा है। अब इंडिया, आपको पता है आजकल इंडिया और यूनाइटेड स्टेट्स के रिलेशंस काफ़ी अच्छे हैं। लास्ट टेन ईयर्स में, लास्ट एक डिकेड में इतने अच्छे रिलेशंस हो गए हैं। We both are part of Quad and all the the stuffs are going on. LEMOA signature हो गया, ये हो गया, वो हो गया। तो प्रॉब्लम क्या है, क्यों नहीं यूनाइटेड स्टेट्स इंडिया के साथ शेयर कर रहा वैक्सीन के रॉ मटेरियल को? भाई आखिर at the end of the day India is the biggest supplier of vaccination process in the whole world in the way, अगर covid के अलग से भी देखा जाए तो। देखिए प्रॉब्लम क्या हो रही है कि डोनाल्ड ट्रंप जब प्रेसिडेंट थे उसी समय डोनाल्ड ट्रंप ने 1950 में वर्ल्ड वॉर टू के बाद यूनाइटेड स्टेट्स में एक एक्ट बना था। इस एक्ट का नाम है डिफेंस प्रोडक्शन एक्ट 1950। इस एक्ट में यह लिखा गया था कि अगर कहीं भी कोई भी वॉर लाइक सिचुएशन आती है तो जितनी भी कंपनियां यूनाइटेड स्टेट्स में हैं उनको पहले डोमेस्टिक प्रोडक्शन करना पड़ेगा डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट्स फुलफिल करने के लिए। अगर डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट्स फुलफिल नहीं हुई हैं तो वो कंपनियां, कोई भी उनका इंटरनेशनल कमिटमेंट हो, डजेंट मैटर, वो एक्सपोर्ट अपने प्रोडक्ट्स को नहीं कर सकती। अगर वो ऐसा करेंगी यूनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट उनके सामान को, उनके प्रोडक्ट को सीज कर लेगी। और इसके साथ साथ जैसे ही मॉडर्ना और फाइजर, ये वो दो कंपनियां हैं जिनके थ्रू यूनाइटेड स्टेट्स अपने सारे वैक्सीन्स बनवा रहा है। हम बार बार ऐसा सुनते हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स ने जी चार गुना अपनी पॉपुलेशन से ज़्यादा वैक्सीनेशन के लिए वैक्सीन जाइब्स जो हैं वो रख लिए हैं बनवा के। नहीं, बनवा के नहीं रखे हैं, उन्होंने चार गुना ज़्यादा वैक्सीनेशन जाइब्स के और जाइब्स के ऑर्डर दिए हैं। अब ऑर्डर देना और बनना दोनों में अंतर होता है। तो बना कौन रही है? दो कंपनियां, फाइजर और मॉडर्ना। अब फाइजर और मॉडर्ना को ये बोल दिया गया है कि देखिए जो बाइडेन ने ये पहले ही बोल दिया था कि 19 अप्रैल के बाद यूनाइटेड स्टेट्स में हर individual above the age of 18 vaccination के लिए फ्री है, वैक्सीनेशन ले सकता है। और उनका प्लान है कि फोर्थ ऑफ जुलाई यूनाइटेड स्टेट्स के इंडिपेंडेंस डे के दिन तक वो भी, जैसे इसराइल ने कल ऑर्डर पास किया है कि अब इसराइल इज covid फ्री और लोग बिना मास्क के इसराइल में घूम सकते हैं, उसी तरीके से डोनाल्ड यूनाइटेड स्टेट्स में जो बाइडेन का प्लान है कि फोर्थ ऑफ जुलाई उनके इंडिपेंडेंस डे पे यूनाइटेड स्टेट्स भी covid फ्री हो जाए। और इसलिए जितनी भी फैसिलिटीज हो सकती हैं, रॉ मटेरियल से लेके एवरीथिंग एल्स, जो भी कमिटमेंट थे आउटसाइड वर्ल्ड को, उसको सबको साइडलाइन कर दिया गया है और all the raw material has been shifted, transferred to Pfizer and Moderna. Problem ये है, ये करने की वजह से रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में जो भी वैक्सीनेशन बनाने वाली कंपनीज हैं उनके रॉ मटेरियल की कमी हो गई है, and that's the problem. Now this question has now been, क्योंकि इंडिया, क्योंकि are very good term with United States, India has taken up this issue at very many levels. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इंडिया के फॉरेन सेक्रेटरी, फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वो यूनाइटेड स्टेट्स के फॉरेन सेक्रेटरी के साथ मिलते हैं, फोन पे उनकी बात हुई। ठीक है, सो एस जयशंकर ने एंथनी ब्लिंकन के साथ भी इस पूरे इशू को रेज किया। प्रॉब्लम सेम वही उन्होंने बताई कि भाई एटलीस्ट इंडिया के लिए तो आप इस वैक्सीनेशन के रॉ मटेरियल को भेज दीजिए, लेकिन he also said only the same thing that we will look into it. Anthony Fauci, director of National Institute of Allergy and Infection Diseases, basically the guy who is at the helm of all this, ठीक है, मतलब यूनाइटेड स्टेट्स में किसको वैक्सीन लग रही है, कौन सी वैक्सीन अच्छी है, कौन सी खराब है, आज की डेट में एंथनी फाउची ही बताते हैं। ठीक है, तबीयत अच्छी है, तबीयत खराब है, कौन सी दवा खानी है, कौन सी दवा नहीं खानी है, everything the only person United States right now believes and have faith in is Anthony Fauci. Even Anthony Fauci से क्वेश्चन पूछा गया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि sir have you any you have any know how know how about the things, the raw materials जो इंडिया को चाहिए, and he also said the same thing that we don't any answer, we don't have any answer for you yet, but we will get back to you. Okay, इसके बाद ये सेम चीज, ये सेम क्वेश्चन प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो डेली व्हाइट हाउस में प्रेस सेक्रेटरी हैं उनकी जेन पसाकी, उनसे भी ये चीज़ पूछी गई। जेन पसाकी ने भी सेम चीज़ क्या कही, उन्होंने बात ही घुमा दी। उन्होंने क्या किया, उनसे जब ये पूछा गया कि जी ये रॉ मटेरियल है, ये इंडियन कंपनीज ऑर्डर दे रही हैं और यूनाइटेड स्टेट्स की कंपनीज उसको भेज नहीं रही हैं because United States government allow नहीं कर रही है, तो क्या आप ये रिस्ट्रिक्शंस हटा सकती हैं, क्या आप ये सैंक्शंस हटवा सकती हैं? And she again took the whole issue to WTO. She started talking about कि देखिए जी covid रिस्पॉन्स के लिए यूनाइटेड स्टेट्स इतने सारे स्टेप्स लिए हैं और चार बिलियन डॉलर का अलग से हमने कमिटमेंट किया है कोवैक्स को डेवलप करने के लिए। इसके साथ साथ क्वाड के थ्रू, यानी चार कंट्रीज के क्वाड के थ्रू भी जो वैक्सीनेशन की इनिशिएटिव ली गई है उसमें भी नोवावैक्स और जॉनसन एंड जॉनसन जो है वो जल्द ही इंडिया में अपनी वैक्सीन्स बनाना शुरू करेगा और इंडियंस को वैक्सीन्स मिलने लगेंगी, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। And for that raw material I will get back to you.
सो जब इतने सारे लोग गेट बैक टू यू बोल रहे हैं, इट मीन्स कि कोई ज़रूर ही कोई रॉ मटेरियल है which is very essential and which basically has been taken over by Moderna and Pfizer to make sure कि यूनाइटेड स्टेट्स की रिक्वायरमेंट पहले फुलफिल हो जाए, उसके बाद फिर हम अपने फ्रेंड्स को और फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स को दे देंगे, यानी कि इंडिया को दे देंगे। And that is what is going on. Okay, so this is the actual situation on ground. At every nook and corner, हर जगह इंडियन ऑफिशियल्स, इंडियन जो भी रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने रेस कर दिया इशू को, लेकिन अभी कोई आउटकम नहीं आया है। But it is visible that United States की गवर्नमेंट को प्रेशर थोड़ा बनाया गया है and it is very much possible by tomorrow और day after tomorrow United States वो रॉ मटेरियल्स जो हैं वो इंडिया की कंपनीज के लिए और खासकर सीरम इंस्टीट्यूट के लिए खास तौर पे रिलीज कर देगा। Let's hope for the best and let's hope कि सीरम इंस्टीट्यूट में जल्दी से वैक्सीनेशन की रॉ मटेरियल आ जाए and the work starts back. At least it will also give a boost to India United States relationship, जो अभी थोड़े से ख़राब हो गए थे अगर आपको पता हो, क्योंकि इंडियन ओशन में फ्री नेविगेशन के नाम पे यूनाइटेड स्टेट्स अपनी नेवी लेके आ गया था। ठीक है, so that's keep these things in mind. These are small small changes happening on world platform which ultimately have the capability to reorient the geopolitical relationships. Okay, so we'll keep a, a tab of this and we'll keep you updated. You also make sure to watch the videos and share with your friends. That will be the best you can do and I can do. Uh, एक बार वापस से मैं आपको बता दूं कि अप्रैल uh, 28 से पहले अगर आप Subscription लेते हैं तो आपके Subscription को तीन महीने Unacademy बढ़ा देगी। इंस्टेड ऑफ एक साल की Subscription अप्रैल 2022 में खत्म हो, तो जुलाई 2022 में खत्म होगी। तो इसलिए मेक श्योर करें, याद रखें 28 अप्रैल के पहले Subscription ले लें। ओके, कॉम्बैट में अपने आपको रजिस्टर करें, कॉम्बैट देते रहें। That will be all for this lecture. Make sure कि 11:30 पे मॉडर्न हिस्ट्री का लेक्चर अटेंड करें and will catch up again tomorrow morning. Thank you and that will be all.